नमस्कार, लेट्स कोक सम्थिंग में आपका स्वागत है, आज हम बनाने जा रहे हैं पराठा पीजा, पराठा पीजा खाने में बहुत ही अच्छा लगता है, चल ये बनाना शुरू करता है, पराठा पीजा बनाने के लिए हम ये आटा ले लिए हैं, आटा में अजमाइन कल इसमें थोरा सा नमक डालेंगे, अब इसमें हलका सा टेल डाल देंगे, तेल डाल के इसको मिक्स कर लेता है, अब इसमें थोरा सा थोरा थोरा पानी डाल के आटा गूंद लेंगे, सौप्ट ने गूंदना है, थोरा हाड़ी गूंदना है, आटा गूंद लिये हैं, अब देख सकते हैं, अब हम इसमें हलका सा तेल लगा लेते हैं, इससे भी गूंद लेते हैं, थोरा मिला के, अब देख सकते हैं, अची तरह से गुंद आ गया, अब इसे हम 10 मिनट के लिए, रख देते हैं, रेस्ट होने के लिए, अब प्राठा पीजा बनाने के लिए यह सब की जरूरत परेगा हमें, ये हमने मीलच लिये हैं, केपसिकन इसे हम चोटो चोटो टुकरों में काट लिए हैं बारिक काट लिए हैं यह हम टमाटर लिए हैं इसे तो हम थोड़ा मुटा ही काटे हैं क्योंकि टमाटर गल जाता है इसलिए यह प्याज लिए हैं एक प्याज लिए हैं इसे भी बारिक काट लिए हैं हम टमाटर त इसमें तेल डाल दे रहा है, टूटबर स्पुन हम तेल डाले हैं, अब हम इसमें ये प्याज डाल देता है, प्याज में हम ये खिंगला मिर्च भी डाल देता है, अब हम थोरे दर पका लेता है, खातुनर पका लेता है, को देता है, तो बसमें तो दाल की बसा गहां, तो पकाना हूं, ये खाते नहीं पकाना है, अब हम मिखमें ये चमाटर भी डाल दे रहा है, चमाटर डाल स्पुन हर पकाएं गेंगे, ये तो चमाटर हमेशन हो जाए, अब छाखिक सब्सक्राइए, अब मैं आप देख सब्सक्राइब करद आप नेगा की अज़ा है डिने टब्सक्राइब का पटा तो ये जोर। ब्लेक पेपर, ब्लेक पेपर डाले हैं, रख श्पून रेड चिली फ्लेक्स दाल रहे हैं, उन्सक बशी तरफ निक्स कर दे रहे हैं, और इसमें नमक एड़ कर देते हैं, च्राद मसा नमक आड़ डाल दीजेगा, नमस हम आते में भी डाले हैं, इसी जिसमें हम कम डाल दे नमस, इसे थोरे दे थोरे दर और हम पका लेंगे, चीजा का श्टप्स तयार हो गया है, अब हम ग्यास बंदर दे रहे हैं, इसे निकाल लेते हैं, तो ठंडा हो ने देता है, उसके बार हम बनाएंगे, दस मिनट हो गया है, आता चेक कर लेते हैं, देखिए, इसे यहां से एक बार फिर इसे कर ले रहे हैं, इसके पराठा बनाएंगे, मैं आटा का लोई लिये हैं, इसके पराठा बना लेता है, अब इस पर हम इसे बनाएंगे, यह डाल दे रहे हैं, इसे पराठा सेप में कर दे रहे हैं, यह देखिए, इसे कर देंगे, इसको थर ऐसे अंदर कर देते हैं, और इसे हम यूँ कर दे रहे हैं, इसे हलका हमें बेलना है, इस तरह से हम इसे मोर देंगे, देखिए, यह पराठा सेप में हो गया है, इसे कर देंगे, इसको आप चाहें, तो बेलना है, इसे कर देंगे, इसको आप चाहें तो, कर देल देगे हैं, इसे हम हलका बेल रहे हैं, आप चाहें तो नहीं भी बेल सकते हैं, यहाथ के मदद से भी आप यूँ कर सकते हैं, हम इसे थोड़ा बेल दे रहा है बस हलका से हलका हलका हाथ से करना है अगर धाड हो जाता यह फट जाता है बस बन गया है इसी तरह से हम बना लेता है अगी अगी इसे तरह से हमें बना लेना है आपको हम दिखाएं एक हम बना Companies थे अगा से बनाता हैं तो बेल लिए हम जाते हाड उस पर गया तो моट फट गया इसे लिए हम हाड नहीं करना है बस हलके हलके हाथों से बेलना है इस पार हम आपको हाथ से दबा के बता रहे हैं इसको ऐसे कर लिजे इसको तरह अंदर कर दीजे बस आप लूं कर दीजे बस हो गया आप यूं करके रख दीजे देखिए पराठा बन गया है अब हम पराठे को सेक लेते हैं तावा गरम होने रख दिया है, तावा गरम हो गया है, अब सेक लेता हम पराथा, तावा गरम हो गया है, अब हम इसमें हलका सा टेल डाल दे रहा है, इसको पर दे रहा है, अब हम इस पर ये पराथा डाल दे रहा है, पराथा के ऊपर भी हम टेल डाल दे रहा है, इस तरह से आप पराथा पीजा बना के खाएं बहुत ही अच्छा लगता है खाने में कर देखें कि इतना अच्छा सिख गया है कि दूसरे से रुप्याच कर लेता है कि दूसरे से भी हो गया है अगर निकाल ले रहे हैं इसी तरह से बाती भी हम सेख लेंगे पीजा बनके तयार है पराथा पीजा बनके तयार है देख सकते हैं बहुत ही अच्छा बना है यमी लगता है खाने में हम इसे टामाटा सॉस के साथ सर्व कर रहा है आप चाहिए किसी और भी चटनी के साथ कर सकते हैं अगर आपने हमारे चैनल को अभी तर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए बेल एकन को आल पे सेट कर दीजिए वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए सेयर कीजिए मिलते हैं आपसे नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए